तुम दोनों में से जूता अच्छी तरह पालिश करना किसको आता है? मुझे नहीं आता, इसको बहुत अच्छी तरह आता है, मास्टर है मास्टर तेरा नाम क्या है? बांडिया क्या है? डांडिया बांडिया, बांडिया अगर में फुटपास्त पालिश करता, तो इतनी कमाई होती कि एक हटे कंदर में एक नाओ खरी दिलेता, ये लो, ये ठोड़े से और पुराने जूते हैं, इन पर हाँ साफ करके अच्छे से पालिश करना सीखो, और ने भी देंगे, और कुछ जूते पैरों के साथ चल कर बा पर पटाई होती है, अच्छा, ये मजाल, अब तो भक्त गंदर काम करके दिखाता हूँ, बटाफाट, ये काम खतम करोगे, तो तुरंत दूसरा काम दूँगा, मैं कोई बोतल से निकला हुआ भूत हूँ, कि एक वाद एक काम देते जा रहे हो, अच्छा, ये बताओ, मैं बहुत अच्छी तरीक, स कपड़ में दोता हूँ, इसका बैलकुल नहीं यहाता, मैं इसको बिल्कुल शिका दोझा माहिए, बने अख्या, जो नहीं जांता वो ध्बड़र भिरण तो फट जाएगे, ये काम तो तुम को ही करना पड़ेगा, मैं खाज खाज, अच्छ , एक बात बताओ, यहां कि लोगों ने पिछले दो साल से कपड़े नहीं दोए क्या? एह, फाल तु बातों मैं वक्त बरबाद मत करो, बाकी लोग भी अपने कपड़े ला रहे हैं लाने दो, लाने दो, बुरे घर के कपड़े लाने दो, और पुरूसनों चे भी बुचले, उनके कपड़े उनको भी लाने दो, यह सच्ता अव अच्छा सावन है, इसलिए तनी मजदूरी करवा रहे हो लहेंगा है कि सरकस का तंबू, यह नो टंकी, ए नटवर, एक बात पताओ, इस घर में कितने परिबार रहते हैं, 15-16 परिबार, तुसको घर क्यों बोलते हैं, इसको जिला गोसित क्यों नहीं कर देते हैं, काम कर ने तो तुदे रसी में सुखा दूँगा, हाँ यह कुर्ता किस राख्षस का है, यह कुर्ता हमारे बड़े साहब का है, मतलब इन राख्षसों में से और भी एक बड़ा राख्षस है, नीची अवाज में बात कर, यह लोग तो कुछ भी नहीं है, असली साब तो वो है, मंगल सिंग चोहान, गुजरात गया है, आने वाले अलो अलो पिर नो खाडो पुरूवा अलो, क्या हाडू, मै् खाडो नहीं सोदूंगा, नथी, पुरी बहुत गुजरात इसामरे नहीं ना ही जम्ना जबू, नहीं जम्ना, baru जब्तृ, तो जलु जब्हाद मा, गज्ना गजद्रा जाके, साले गुजराती समझतनले, मह क कपड़े की तक मज़ा आएगा कपड़े धोधो मेरी हाला खराब हो रही हो और पेट में खाढ़ पूरुगा का मतली मालोम है क्या है वह खाना खाने के लिए बिला रहा था क्या जाद अभी काम कर जाद क्या खाना हाँ चॉली की सबजी है और मिटाए में गूगरा है कि के का खाने में चोली, सबजी, और क्या चपाती चपाती मिठाइ मैं तो कुछ और ही समझ झा था अब कुछ नहीं हो सकता इस घर का अश्रूल है कि एक बदlaw यहां दो रंदे चो खाना नहीं पर यह यह भगवान क्या जिलूम है सारा काम करूं मैं खाये वो अब कुछ नहीं हो सकता क्या हो सकता है एक बड़ सबका खाना हो जाए कुछ खाना बचेगा तुम इनसे कह दूगा वो तुमको बोला लेंगे एक कुछ करो ना कुछ करो ना ताक ये कपड़ा था किक इर मेरे कर रहा है कि पागल हो गया अचनक लोती बहेंगे कपड़े हैं जरा से भी फड़ गए ना तो बड़े साब तुझे पाड डालेंगे हाँ कर दो कर दो कर दो जो यह अगर आपको एतराज ना हो तो मैं अपने आप ले लेदा gün पबने जरूर कोई गरबठ की होगी, तब ही तुमठी तुमारी यह हालत बनी है, यह तो अच्छा हुआ हुआ कि मैं सही वक्त पर पहुंग गया, नहीं तो लोग तुजे मार मन के ताल ढोक ली बनाते भी ते, और शाम को खाण ही लेते थे किस तरह के लोग सुभाइ से साम तक काम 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 खाना हराम अच्छा यह प्राणी यहां बैठा है यह बैठा है अरे तुम्हें समाचार मिले रसोई घर में उन लोगों हमें बरतन की तरह दुआया है उता मारा वहां भी मारा रोता क्यों आप कहीमा जाना हां यहां बैठ बैठ यही मिलेगा मार नहीं खाना यह प्लेट ले दो यह किस जानवर की चमड़ी नहीं चपाती है तो इसे सूखा के से इसके साथ कुछ तो चाहिए अचार मिलेगा आचार जो यह जो यह जो यह जो ले चार एक बे तईन चार यह क्या है छे पांच छो हाथ धोए क्या चोविस गंटेस कपड़े दो रहा हूं वो भी साबुन से अब यह हाथ में दो इस खाने के लिए आरी मिलेगी काटने के लिए शुकर करो बाकी दिनों के लड़के अच्छे हैं बहुत में इतने देते हैं क्या अच्छा तो तुम्हें फाइस्टा उटल से खाना लाके दे चल दी खाओ और काम पर चलो ने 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 मुझे इतना मजबूत और टिकाओ खाना खाने की आदत नहीं है अरे इसे देखो कैसे चुपचाप खाना खा रह खाने की अ वो है लेपर कर अजय है और यहां कि ने खाल है घृझा शुपचाइ है च्चा बाइख जो विये लारी हो ड़ाना यह यही है जिनके बारे मिन तुम बात कर रहे थे ना ने फजल्य है अभर यह और मेहम सहाँ लेकिन क्यों घॉख खाती है क्या नई बैचारी बोलने सकती लेकन सुन सकती है मे तुमें अदमी से मह बना चाहतिया। चलो ना ये देखोगे ना वो बोल सकता है ना आज़ वह सुन सकता है. लेकिन देखने ने लगता है कि वह गुंगाए बहरा है. तरहाद होतो है! तुर मैं खरना खरने दिए! प्रकुन होत! मालिक माफ कर दो मैंने आपको देखा नहीं अरे देखा नहीं तो तेरा निशाना बराबर आख के नीचे कैसे लगा मैं तो इसको मारा था किसे इस बिचारे गुंगे जीव को अब तुझे दिखाता हूँ मजा रुखो यह पकड़ो अब तुम इसे मारो मारा है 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 सुनो पिल्कुछ यहीं लगना चाहिए है यह दूंगे मैं तेरा भाई हूं साले यह तरी थोड़ दे हां यहां अब आव साले कुछ भी हो मंगल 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 अरे आप लोगों को मंगल के सिवा कुछ दिखता है कि नहीं मंगल आपका बड़ा भाई नहीं है वो आपके बड़े भाई का लड़का है अरे मैं मानता हूँ मेरे बड़े भाई का लड़का है लेकिन मेरे लिए तो वो बड़े भाई से भी बढ़कर है, जो वो कहेगा, वो इस घर का कानून होगा, और सब को मानना पड़ेगा, तुमको भी. चख्ण यहाँ, क्या बढ़कर है, यहाँ, क्या फूट गई तो ह्म लोग प्लस्टर किरवा लेंगे, तेरी टांग का प्लस्टर हो सकता है, मनडप की टांग का प्लस्टर नहीं ऊ सकता ना, यह सारी ही मेरी है, मजब चाहँ, यहाँ सकता हूं, सम्ड़ा किनम nervous? ऐध, चल फूट! क्या फूट? चमभाल कर, जाल काटने को बोला था, यह क्या कर रहा है? समने खड़े रोगे तो लग जाएगा है, रजा! क्या हुआ? अरे वही तो मैं पूछ रहा हूँ क्या हो रहा है यह? तुमको चहिए क्या है? अरे इसे मैने बांदा है तो मैं ही ले जाओंगा अरे इसको तो छोड़ इसको मैने बांदा है अरे मैं इसके बारे में नहीं बोल रहा हूं ये तो आप इची तरह जानते हैं और इस घर के सभी लोग जानते हैं कि सादी होते ही में ले जाता हूं ए बाबू, क्या हुआ? साब, मैं कह रहा था? ताय लंबी कर दिये क्या बांदा था इसने? शादी के लिए बांदा था किसकी सादी? शुरुती में सब की अच्छा, तो ये है शुरुती का पती? क्या बख्वास कर रहा तू? मरवाए का क्या? अरे वो चिल्ला-चिल्लाग नहीं के रहा था मैने बांदा है, मैने बांदा है बांदे का मतलब शादी का मंडब बांदा उसने कोई मंगल सुत्रे नहीं क्या? ये मंडब है? मैंने तो सुचा जर है तुम्हारे काओ में ऐसे घर होते है सला डॉंकी ये घर नहीं महल है बड़े साका हुकम था कि इस घर को आलिशान महल की तरह सजा दो शूती में अमसाब की शादी है ना? सादी कब है? तारिक तो कब की निकल गई? जिस दिन शादी थी ना उसी दिन शादी तूट गई सादी के ही दिन सादी तूट जाना कितने दुखी बात है इसी मंड़ में शादी तूटी थी और इसी मंड़ में शादी होगी ये कसम खाई थी मंगलने इसी मंड़ में अब एक कसम क्या तेरे से पूछ कर लेगा वो ज़्यादा पडबन मत कर बाड़ा तो तुझे मिल रहा है न? देखो सेट जी फसाओ मत मुझे पहले ही दो-तिन शादी और एक मंदीर का तिवार इन सब का एड़बांस ले चुका हूँ ये मंडब खोल कर मुझे उधर लगाना है अगर तुने इस मंडब को हाथ लगाया तो मैं तुम्हारे हाथ तोड़ दूँगा मजाग कर रहे हो या सच बोल रहे हो? सच बोल रहा हूँ तो फी ठीक है बाकी ऐसा मजाग मुझे बिलकुल पसंद नहीं हाँ और हाँ अगर उस लड़की की शादी कभी नहीं हुई तो भगवान के लिए यह मत कहना किस मंडब को उसकी साधी के असमारक के तौर पर छोड़ दो